हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो दोस्तों आज है 25 मई। 25 मई से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर डेली क्विजेस किए जा रहे हैं। यदि आपने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया है तो पार्टिसिपेट कीजिए इस और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कीजिए, जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि आप कंपटीशन में कौन से पायदान पे हैं। तो अब देखते हैं दोस्तों कल जो क्वेश्चन आपसे पूछा था, क्वेश्चन था कि जिब्राल्टर जल डमरू किन दो देशों को अलग करता है। तो ये अलग करता है दोस्तों मोरक्को और स्पेन को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो ये जो जिब्राल्टर जल डमरू है ये यूरोप और अफ्रीका को अलग करता है, मतलब यूरोप में स्पेन को और अफ्रीका में मोरक्को को। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात करें मोरक्को की, जिसकी राजधानी रबात है और इसकी मुद्रा मोरक्कन दिरहम है। और साथ ही हम बात करें स्पेन की, तो जिसकी राजधानी मैड्रिड है और यहाँ की जो मुद्रा है वो यूरो है। ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये आपको याद रखना है कि जो जिब्राल्टर जलडमरू मध्य है वो किन दो देशों को अलग करता है, तो ये मोरक्को और स्पेन को अलग करता है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों कल के क्वेश्चन का रिवीजन। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में मार्था कोम किस देश की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो ये बनी है दोस्तों केन्या की। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर कर दे और शेयर भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कंपनी ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के लिए पॉलीमरेज चेन रिएक्शन परीक्षण किट वीराजेन को लॉन्च किया है? तो ये किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है दोस्तों सिप्ला ने। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत कितने एम्स की स्थापना को मंजूरी दी गई है? तो मंजूरी दी है दोस्तों 22 एम्स को। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फिर से अध्यक्ष बन गए हैं दोस्तों नरिंदर बत्रा। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व कछुआ दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है दोस्तों तेईस मई को। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट ने इंटरनेट एक्सप्लोर को बंद करने की घोषणा की है, इसको कब लॉन्च किया था? तो ये आपको बताना है। ये लॉन्च किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ पंचानवे में। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन है कि नवीनीकरण ऊर्जा देश आकर्षकता सूचकांक 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इस सूचकांक में शीर्ष पर रहने वाला देश है दोस्तों अमेरिका। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फाइनेंसिंग ऑफ अफ्रीकन इकोनॉमिक शिखर सम्मेलन 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था?
तो भारत का प्रतिनिधित्व किया था दोस्तों वी मुरलीधरन ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य की सरकार ने वात्सल्य योजना को शुरू किया है? तो ये शुरू किया है दोस्तों उत्तराखंड राज्य की सरकार ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय की जयंती कब मनाई गई है? तो ये मनाई गई है दोस्तों 22 मई को। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। राजा राम मोहन राय की जो जयंती है वो 22 मई को मनाई गई है। ये दो सौ उनचासवीं जयंती थी, ये भी आपको याद रखना है। अब दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। तो पहला क्वेश्चन है कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के लिए किस भारतीय को सदस्य चुना गया है? तो ये चुना गया दोस्तों हिमंत बिस्वा शर्मा को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है हिमंत बिस्वा शर्मा, जिसे बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के लिए भारतीय सदस्य के रूप में चुना गया है। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की, जिसकी स्थापना 1934 में की गई थी और इसका मुख्यालय कुआलालंपुर मलेशिया में स्थित है। और अध्यक्ष की बात करें तो ये पॉल एरिको है, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो हिमंत बिस्वा शर्मा है यह भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष भी बने हैं और ये साथ ही दोस्तों असम के नए मुख्यमंत्री के रूप में भी इन्हें नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए दोस्तों कि हाल ही में नवंबर 2021 तक अफ्रीकी चीतों को कूनो नेशनल पार्क में लाए जाने की घोषणा की गई है। यह पार्क किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य में। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option third. तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो कूनो नेशनल पार्क है ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। और दोस्तों उन्नीस सौ बावन में ही भारत से सारे चीते, मतलब जितने भी भारत में चीते थे वो विलुप्त हो गए थे। और अब नवंबर 2021 तक अफ्रीकी चीतों को कूनो नेशनल पार्क में लाया जाएगा, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर कौन सा है, तो ये दोस्तों चीता है। और दोस्तों यहाँ पर मध्य प्रदेश की बात हो रही है तो हाल ही में मध्य प्रदेश के कौन से दो विरासत को यूनेस्को द्वारा संभावित विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है? तो ये कौन कौन से है दोस्तों? फर्स्ट है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व और सेकंड है भेड़ाघाट। भेड़ाघाट दोस्तों फेमस है संगमरमर की चट्टान के लिए, जो कि जबलपुर में नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। और यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चन बनता है कि सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, इसका जवाब आपको कमेंट करके देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में माउंट नायरागोंगो ज्वालामुखी विस्फोट की घटना घटी है, यह ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कांगो में। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो यह विस्फोट 19 सालों के बाद हुआ है, मतलब इससे पहले सन 2002 में यह विस्फोट हुआ था। और ये दोस्तों जो माउंट नायरागोंगो ज्वालामुखी है यह डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कांगो में स्थित है। और इस ज्वालामुखी विस्फोट से जो लावा निकला है वो सड़कों और गांवों तक भी पहुंच गया है।
और यहाँ पे आपके लिए एक क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा माउंट नायरोगोंगो ज्वालामुखी के विस्फोट की घटना घटी है, तो यह ज्वालामुखी के पास कौन सा नेशनल पार्क स्थित है? तो इसी के पास स्थित है दोस्तों विरुंगा नेशनल पार्क, जो कि फेमस है गोरिल्ला संरक्षण के लिए, यह फेमस है, यह आपको याद रखना है। और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कांगो की। तो कांगो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। कांगो की जो राजधानी है वो ब्राजाविल है और यहाँ की जो करेंसी है वो कॉन्जोलिंग फ्रैंक है। और कांगो के राष्ट्रपति की बात करें तो ये डेनिस सोसाउ नेगुएसो है, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन है कि किस देश की स्पेस एजेंसी ने 2023 में चंद्रमा पर पहला मोबाइल रोबोट मतलब वीपर को लॉन्च करेगी? तो ये लॉन्च करने वाली है दोस्तों अमेरिका की स्पेस एजेंसी। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं नासा की। तो यह अमेरिका की एक स्पेस एजेंसी है। यहाँ पे नासा का जो मतलब है वो है national aeronautics and space administration. इसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को की गई है और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। मोबाइल रोबोट वीपर को लॉन्च करेगी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 24 मई 2021 को येलो फंगस का पहला मामला किस राज्य में देखा गया है? तो इसे देखा गया है दोस्तों हरियाणा में। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। करें सबसे पहले ब्लैक फंगस की, तो इसका जो नाम है मतलब वैज्ञानिक नाम है, ये म्यूकर माइकोसिस है, जो कि आँख और मस्तिष्क को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। और साथ ही यहाँ पे हम बात करें व्हाइट फंगस की, जिसका वैज्ञानिक नाम कैंडिडोसिस है, जो आंतरिक अंग, नाखून, जनन तंत्र को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। तो ये जो येलो फंगस है दोस्तों, ये सबसे पहले नाक के अंदर देखा गया है और इसको क्या है, अब सीटी स्कैन के जरिए देखा नहीं जा सकता है, तो इसके लिए एंडोस्कोपी मतलब शरीर के अंदर के भागों को देखने के लिए हमें एंडोस्कोपी करवाना होता है। तो इसी के जरिए सबसे पहला केस मतलब येलो फंगस का सबसे पहला केस गाजियाबाद में मिला है। और इसका जो कारण बताया जा रहा है वो गंदगी, मतलब गंदगी के अंदर ही फंगल इन्फेक्शन फैलता है। तो यहाँ पे आपको इसका जो कारण है वो क्या है, गंदगी याद रखना है। और इसके लक्षण की बात करें तो इसमें दोस्तों वजन का घटना, सुस्ती आना, नींद आना या भूख ना लगना, ऐसे कारण इसके बताए गए हैं। तो याद रखना है दोस्तों, येलो फंगस का जो पहला मामला है वो हरियाणा राज्य के गाजियाबाद में देखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गूगल ने किस शहर में अपना पहला फिजिकल रिटेल स्टोर खोला है? तो ये खोला है दोस्तों न्यूयॉर्क में। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं गूगल की।
तो गूगल अमेरिका की बहुराष्ट्रीय टेक्नोलॉजी कंपनी है, जिसकी स्थापना 4 सितंबर उन्नीस को की गई थी और इसका मुख्यालय कैलिफोर्निया यूएसए में स्थित है। और संस्थापक की बात करें तो ये सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज थे। इसके जो वर्तमान में सीईओ है वो सुंदर पिचाई है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो ये बन गए दोस्तों राजेश बंसल। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, मतलब जो नए सीईओ बने हैं उनका नाम क्या है? राजेश बंसल। यहाँ पे हम बात करें आरबीआई की, जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई है। इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। गवर्नर है शक्तिकांत दास और डिप्टी गवर्नर है दोस्तों M Rajeshwar Rao, M D Patra, M K Jain और टी रविशंकर। ये हाल ही में नए डिप्टी गवर्नर नियुक्त किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Formula One race Monaco Grand Prix 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इस खिताब को जीता है दोस्तों मैक्स वेरस्टेपन ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किस देश की हॉकी टीम को एटिनी ग्लिचिट्स पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने सम्मानित किया है भारत को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने हॉकी इंडिया को देश में खेल की प्रगति और विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिष्ठित एटिनी ग्लिचिट्स पुरस्कार दिया गया है। और साथ ही यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के पहले भारतीय अध्यक्ष नरिंदर बत्रा बने हैं, ये भी आपको याद रखना है। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है कि 2021 के लिए टेम्पल्टन पुरस्कार के विजेता कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं दोस्तों जेन गुडॉल। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है जेन गुडॉल। तो प्रकृतिवादी जेन गुडॉल को जानवरों की बुद्धि और मानवता पर उनके जीवन में काम की मान्यता में टेम्पल्टन पुरस्कार के लिए 2021 के विजेता के रूप में घोषित किया गया है। और दोस्तों जेन गुडॉल ने 1960 के दशक में तंजानिया में चिंपैंजी के अपने अभूतपूर्व अध्ययन पर अपनी वैश्विक प्रतिष्ठा भी बनाई थी। और दोस्तों यहाँ पे हम बात कर ले जो कि टेम्पल्टन पुरस्कार है, इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत 1973 में की गई थी। तो याद रखना है आपको कि जो टेम्पल्टन पुरस्कार 2021 है इसे सम्मानित किया है जेन गुडॉल को, इससे सम्मानित किया है जेन गुडॉल को। तो आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करिए, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video.